हेलो फ्रेंट दिस इस मिकार की और आप देख रहे हैं श्रेश्ट भारत वॉलीबूड एक्ट्रिस दिपीका पादुकोन इन दिनों अपनी लाइफ के सबसे खुबसुरत फेस को इंजॉय कर रही है वो प्रेगनेंट है और इसी साल सितंबर महने में मा बनेगी पर पर अब दिपीका घर बैठे क्या कर रही है इसकी जहलक सोशल मीडिया के थूफ फैंस के साथ शेयर की है जिसमें वो धागे से बुनी हुई एंब्रोइडरी की फोटो दिखा रही है साथ में लिखा प्यारा सा कैप्शन उमीद है कि मैं कम्प्लीट वर्जन शेयर करने में सक्चम होंगी तो अब इस पोस्ट पर धड़ा धर कमेंट्स आ रही है कहना पड़ेगा कि दिपिका पादुकोन प्रेगनेंसी में भी सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव दिख रही है तभी तो इस पोस्ट पर अमिता बच्चन की बेटी शुएता बच्चन ने प्यार भरे दिल वाला इमोजी बनाया है एक यूजर ने लिखा मुझे लगता है कि ये फुलकारी है जो ये तब बनाई जाती है जब मा प्रेगनेंट होती है और बाद में उसे गिफ्ट की जाती है कुछ लोग उमीद कर रहे हैं कि वो जल्द ही बेबी बंप की फोटो भी शेर करेंगी तो इसी बीच हबर है कि वो सिंगम अगेन की सेट पर दिखी है विद हर बेबी बंप अरे बड़े जल्दी लोगों की विश पूरी हो गई वैसे आपको बता दे इस से आने वाले बेबी के लिए सरिफ दिपिका ही एकसाइट नहीं साथ में रनवीर सिंग भी काफी एकसाइट है हाली में रनवीर सिंग से एक ऐसा सवाल पूछा गया जिसका जवाब हर कहीं पे अब वाइरल हो रहा है रनवीर सिंग से पूछा गया कि उनको लड़का चाहिए या लड़की उसके जवाब में रनवीर ने कहा जब आप मंदिर चाहते हैं तब प्रशाद में लड़ू चाहिए या शीरा ऐसा कुछ नहीं पूछते ना जो भी मिलता है प्रशाद के तौर पर ले लेते हैं रनवीर सिंग का कहना है कि उपर वाले की जो भी मर्जी होगे और जो भी फैसला होगा वो उससे खुश होंगे वैसे दिपिका आज कल कैमरे के चकाचौन से दूर है और खुद के साथ क्वालिटी टाइम स्पैंड कर रही है साथ ही ऐसी और भी लेटेस न्यूस से अपडेटेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें श्रेज भारत को